नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप के साथ शेयर करेंगे Hibiscus flower Plant का अभी केयर कैसे करेंगे, यानी कि इस टाइम अभी विंटर का जो शुरुआत है और अक्टूबर मंथ की अभी आधा हो चुके हैं। इसके बाद आप Hibiscus flower Plant में Fertilizer क्या देंगे ताकि आपका Hibiscus flower Plant काफ़ी अच्छा हो और बहुत ही ज़्यादा बुशी बने, साथ में काफ़ी फ्लावरिंग भी करे। देखिए मेरे सामने एक जो प्लांट है, इसका कई बार मैंने अपडेट दिए हैं, एयर लेयरिंग से मैंने बनाया था। इसमें अभी बर्ड्स है, कुछ लीफ देखिए, लीफ का कलर जो है ये देखिए कैसा हो गया, यानी कि इसमें लीफ क्लोरोसिस हो रहा है और बर्ड्स के साथ साथ फ्लावर भी है, मैं दिखाता हूँ। लेकिन ये जो प्लांट है काफ़ी लंबी समय से ये छोटे पॉट में लगा हुआ है, आठ इंच का पॉट में लगा हुआ है और ये देखिए कुछ रूट बाहर आ चुके हैं, तो इसलिए इसका ग्रोथ भी अभी रुका हुआ है। इसका ग्रोथ को ठीक करने के लिए इसका रिपोर्टिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। आपके पास अगर ऐसा कोई प्लांट होता है तो आप उसका ज़रूर रिपोर्ट कर दीजिएगा। रिपोर्ट कर देंगे तो इसका ग्रोथ फिर से बढ़ जाएंगे। चलिए इसका तो रिपोर्ट मैं कर दूंगा और अभी Fertilizer दे दूंगा, एक हफ्ता बाद इसको मैं रिपोर्टिंग कर दूंगा। और साथ में एक देखिए दस इंच का पॉट में एक प्लांट है और ये भी छोटा है, न्यू प्लांट है, कलर बहुत ही खूबसूरत है। इसमें भी और भी बर्ड्स है, ये देखिए, ये देखिए और भी बर्ड्स है और मल्टीपल ब्रांचेस है, आप देख पा रहे हैं सभी जगह पर बर्ड्स है। और साथ में दिखाते हैं, ये देखिए ये जो बर्ड्स है कितनी बिगेस्ट साइज़ का है, पूरे प्लांट में बर्ड्स है, ये देखिए। और जो फ्लावर है आप देख पा रहे हैं, फ्लावर कितने खूबसूरत फ्लावर है, बहुत ही बिगेस्ट साइज़ का फ्लावर खिलते हैं इसमें। हर टिप्स में बर्ड्स है। ऐसे करके आप अगर मेरा बताया अनुसार आप अगर केयर करेंगे तो आपको ज़रूर फ़ायदा मिलने वाला है और मिलता भी रहेगा। ये देखिए इसमें भी बर्ड्स है और फ्लावर भी है। ऐसा बहुत सारे प्लांट है। इसमें सबसे पहले तो आपको पेस्टिसाइड की बात कर लेते हैं। दोस्तों पेस्टिसाइड में आपको इमिडाक्लोप्रिड वन एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके ये प्लांट के ऊपर आपको हर पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे करना है। One M L imidacloprid Bayer company का आता है, कॉन्फिडेंट नाम से। फंजीसाइड में आप कभी-कभी पंद्रह दिन या महीने में एक बार आप फंजीसाइड स्प्रे कर देंगे तो चल जाते हैं, और आप अगर नहीं भी करोगे तब भी चल जाएगा। लेकिन हर पंद्रह दिन अंतर एक बार केमिकल Fertilizer और साथ में मंथ में एक बार आप ऑर्गेनिक Fertilizer इसको दीजिए। साथ में लिक्विड Fertilizer आपको देना है, काउडंग केक से बना हो लिक्विड Fertilizer और मस्टर्ड केक लिक्विड Fertilizer. ये दोनों Fertilizer की कोई भी एक Fertilizer आप सात से दस दिन अंतर से एक बार देंगे तो आपका फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा रहेगा। लिक्विड Fertilizer के लिए ऊपर मैं एक लिंक प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, आपके सामने एक लिंक आ चुके हैं, आप देख पा रहे हैं, उससे क्लिक करके आप लिक्विड Fertilizer तैयार कर सकते हैं और अपना प्लांट को दे सकते हैं। चलिए आप देर ना करते हुए इसका Fertilizer की बात मैं कर देता हूँ और Fertilizer दे देता हूँ। उससे पहले मैं और एक प्लांट दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को। बहुत ही खूबसूरत फ्लावर है ये देखिए। ये दिन में इसका कलर वाइट होता है और रात में इसका कलर पिंक कलर हो जाते हैं, यानी कि शाम होते ही होते इसका कलर पिंक कलर में कन्वर्ट हो जाता है। ये बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट है, स्थल कमल फ्लावर प्लांट है। इसका केयर का वीडियो अभी लंबे समय से मैंने नहीं दिया है। और देखिए काफ़ी अच्छे फ्लावर बर्ड्स है सभी जगह पर, प्लांट भी काफ़ी अच्छा है। ये देखिए आप देख पा रहे हैं, इसमें अभी वन टू थ्री और एक फोर, फोर प्लांट, फोर फ्लावर एक साथ खिला हुआ है। और भी फ्लावर खिले हैं, ये देखिए कल भी खिलेंगे और भी बर्ड्स हैं साथ में। इनकेस अगर आपके पास है तो इसको अभी आप एक मुट्ठी कंपोस्ट और जीरो बावन चौंतीस दो ग्राम इस प्लांट को आप दे दीजिए। इनकेस अगर आपके पास है तो आप इसको जीरो बावन चौंतीस दो ग्राम और एक मुट्ठी कंपोस्ट दे दीजिए और साथ में आधा चम्मच एप्सम सॉल्ट दे दीजिए, तो आपका फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा रहेगा और हेल्दी भी रहेगा। और फ्लावरिंग जो आ रहा है, बर्ड्स आ रहा है, फ्लावर भी अच्छा से खिलते रहेंगे, छोटे छोटे बर्ड्स भी अच्छे खिल जाएंगे। चलिए अब हिबिस्कस के पास चलते हैं। Fertilizer में सबसे पहले हम लेंगे कंपोस्ट। ये देखिए मेरे पास वर्मी कंपोस्ट है, मैं चार चम्मच वर्मी कंपोस्ट यहाँ से ले लेंगे और एक जो प्लांट है प्लांट को मैं दे दूंगा चार चम्मच। वन, ये देखिए टू, ए थ्री और एक चम्मच, चार चम्मच यानी कि एक मुट्ठी हो जाते हैं। ये देखिए एक मुट्ठी दे दिए हैं। ऐसे करके आपके पास जितने भी फ्लावर प्लांट है आप सबको दीजिए चार चार चम्मच यानी कि एक मुट्ठी। और वर्मी कंपोस्ट आपको देना है महीने में एक बार, यानी कि मंथली एक टाइम। केमिकल Fertilizer जो है वो आपको मंथली दो बार देना है। इसके बाद जो केमिकल Fertilizer लेंगे वो केमिकल Fertilizer होगा एप्सम साल्ट। ये देखिए मैग्नीशियम सल्फेट, ये ऑलमोस्ट एक चम्मच यानी कि पाँच ग्राम, चार से पाँच ग्राम एक पॉट, पॉट में आप दे सकते हैं, चार से पाँच ग्राम।
ऐसे करके आपको दे देना है। और इसके बाद हम देंगे नीम खली, एक चम्मच नीम खली, एक चम्मच भर के देना है। ये देखिए, एक चम्मच भर के चारों साइड। नीम खली में काफ़ी ज़्यादा माइक्रोन्यूट्रेंट है और एनपीके की रेशियो भी बहुत ही कम मात्रा में है, साथ में anti bacterial anti fungal property भी है। ये हो गए नीम खली। इसके बाद जो मेन केमिकल Fertilizer है वो है मेरे पास, ये देखिए सोलह आठ चौबीस। मैं सोलह आठ चौबीस यूज़ करता हूँ। एन पी के सोलह आठ चौबीस, एन पी के यानी कि नाइट्रोजन सोलह परसेंट और आठ परसेंट फास्फोरस है और साथ में है चौबीस परसेंट पोटाश। तो हमेशा ही आपको ध्यान रखना है, ये जो Hibiscus flower Plant है इसको नाइट्रोजन मीडियम, लो फास्फोरस और हाई पोटाश चाहिए पड़ते हैं, इसीलिए इस रेशियो में आपको देना है। और ये देखिए, मैंने दो से ढाई ग्राम करीब लिए हैं और इस प्लांट में मैं दे दूंगा। आपके पास अगर प्लांट बड़े होंगे तो आप पाँच ग्राम तक दे सकते हैं, लेकिन मेरा जो पॉट साइज़ है और प्लांट है इसमें ढाई ग्राम ही दे सकते हैं, ढाई से तीन ग्राम दे सकते हैं, यानी कि आधा चम्मच या उससे थोड़ा सा कम। ये देखिए, इतना इसमें दे देंगे। ऐसे करके और भी जितनी फ्लावर प्लांट दिखाया सभी को मैं प्रोवाइड करा दूंगा अभी। इसके बाद थोड़ा सा गुड़ाई करेंगे और वाटरिंग करना है। कोई एक टूल्स की हेल्प से ऐसे करके आपको गुड़ाई कर देना है अच्छा से। ये देखिए, आप सॉइल देख पा रहे हैं कितनी ड्राई हो गए हैं, यानी कि इसमें अभी वाटरिंग की बहुत ही ज़रूरत है। आप अगर वाटरिंग नहीं करेंगे तो नहीं चलेगा। चलिए आप गुड़ाई कर लेते हैं। देखिए गुड़ाई हो चुकी है। इसके बाद हम वाटरिंग करेंगे और अच्छा से वाटरिंग कर देना है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नई जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.